वेलकल चुखान मी का कीचन हान ममी कीचन में खुशाम दीती चलिए फ्रेंड्स आज हम बनाने जा रहे हैं फिश फ्राई तो फिश फ्राई हमने सुर्में लिया है जिसे हमने कटिंग करा कर ले लिया है इसाला फ्रेंड्स आपको यह वीडियो अच्छी लगेगी आप इसे एंट तक देखिए चलिए फ्रेंड्स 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 हमारे फिश के मसाले मैरिनेट करके रखे वे हैं इसे हमने इसलिए हमने फ्राई पेंच अड़ा दिया है और इसमें ऑईल डाल रहे हैं और ओईल गरम होने देंगे हम उसके बाद फेश को उसमें फ्राई करेंगे देखिए मसाले इसमें लिसुन और हरी मिर्ची अद्रक थोड़ा सा बेशन हल्की सी कुटी वी लाल मेर्च थोड़ी सी राई हमने एड़ करके और इसको अच्छे से मैरिनेट कर लिया और अब इसे हम फ्राई करेंगे हम हरी मिर्ची में हम हरी मिर्ची में इसे मसाले को मैरिनेट करेंगे आप चाहें तो आप लाल मिर्ची का पाउडर भी शामिल कर सकते हैं हरी मिर्ची लेसू नद्रक राई और बेसन और हल्दी नमक यह सारी चीज़ें हमने फिश में मिलाकर रख देना है आवर नाइट के लिए और इसके बाद हम इस तरह से से फ्राई करके ले लिए देखिए फ्रेंड मैंने बहुत जादा ओए ले लिया है इतना लिए कि इसमें यह फिश अच्छे से फ्राई हो जाएगी उलट पलट कर अब चाहिए थोड़ा सा निम्बू नहीं चोड़ दें कि अब चाहिए थोड़ा सा निम्बू नहीं चौड़ दें इस तरह से हमें आराम से पल्टी कर लेना है इस में फिश को तोड़ना नहीं है और अब इससे हमने अच्छे कल राने तक कर फ्राई करके इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे देखिए फ्रेंड यह हमारा फिश रेडी हो गया है और आप इसे जिससे भी चाहें आप इसे डेकॉरेट कर सकते हैं चलिए फ्रेंड्स अगर आपको ये फिश की रेसिपी अच्छे लगी हो अगर आपको ये फिश की रेसिपी अच्छे लगी हो तो हमें सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर किजिएगा अल्ला हाफीज झाल झाल